Hello everyone, welcome back to my channel. आज का हमारा टॉपिक है everyday makeup and my skin care routine. अक्सर हम लेडीज़ हमारी skin के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर देती हैं, जिससे हमारी skin को बहुत बुरा इफ़ेक्ट होता है। तो आज हम देखते हैं कि हमने अपनी skin care में क्या क्या चीज़ों को ऐड करना है और मैं अपना एवरीडे makeup कैसे करती हूँ। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे सबसे पहले मेरा फेस वॉश है Garnier skin naturals bright complete brightening face wash है ये। और अगर मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो वन सिक्सटी रुपीज़ इसका प्राइस है। And the best thing is कि ये ऑयल को बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है, जो इस फेस वॉश की सबसे अच्छी बात मेरे को लगती है। फेस वॉश से फेस क्लीन करने के बाद मैं डाबर गुलाबरी से अपने फेस को क्लीन करती हूँ। एक वाइप पे मैंने इसको थोड़ा स्प्रे कर लिया है और अपने फेस को अच्छे से मैं इसको क्लीन कर लूँगी like this. And third step is my favourite, ये है वॉव विटामिन सी skin mist toner. अगर आप इसको यूज़ नहीं करते हैं अपने skin care में तो प्लीज़ इसको ऐड कीजिए, बहुत अच्छा ये प्रोडक्ट है। टोनर क्या करता है, हम जब हमने फेस वॉश कर लिया है उसके बाद हमारे जो ओपन पोर्स होते हैं तो उसको ये ब्लॉक कर देता है। फेस वॉश करने के बाद भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। जस्ट इसको थ्री फोर टाइम्स अपने फेस के ऊपर स्प्रे करना है और इसका रिज़ल्ट बहुत अमेजिंग है। प्लीज़ इसको एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद हमारा थर्ड स्टेप आता है मॉइस्चराइज़र। समर हो या विंटर, आपको अपने फेस को मॉइस्चराइज़ ज़रूर करना चाहिए। उसके लिए मेरे पास दो मॉइस्चराइज़र हैं, दोनों पॉन्ड्स के ही हैं। ये जो सेकंड वाला है ये एक जेल बेस है। कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोगों की जो skin होती है बहुत ज़्यादा ऑयली होती है, तो उनके लिए ये एक अच्छा ऑप्शन है कि आप जेल बेस मॉइस्चराइज़र लगाइए, इससे आपके फेस को ऑयली बिल्कुल नहीं लगेगा। और अगर आपका फेस थोड़ा ड्राई है तो आप ये वाला लगा सकते हैं। ये थोड़ा क्रीम बेस में है और थोड़ा सा वाइटनिंग टोन में भी है, तो आप इसको अप्लाई ज़रूर कीजिए। उसके बाद आता है हमारा सनस्क्रीन। चाहे हम घर के अंदर हों या घर के बाहर हों, अपने फेस को सन से प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। सनरेज हमारे फेस को बहुत बुरे तरीके से इफ़ेक्ट करती है, हमारे फेस पे सन टैन आने लगती है, तो उसके लिए बहुत अच्छा है कि आप सनस्क्रीन लगाइए। घर के अंदर हो तब भी लगाइए, घर के बाहर हो तब भी लगाइए। ये एक अच्छा ऑप्शन है लैक्मे सन एक्सपर्ट के लिए। अगर इसके प्राइस की मैं बात करूँ तो थ्री ट्वेंटी फाइव समथिंग इसका प्राइस है। इसको अप्लाई ज़रूर कीजिए आप। फोर्थ नंबर पे आता है हमारा makeup प्राइमर। आप चाहें तो daily में इसको स्किप भी कर सकते हैं, पर मैं इसको अप्लाई ज़रूर करती हूँ। ये हमारे फेस को बिल्कुल अच्छे से कवर कर देता है ताकि उसके ऊपर हम जो भी makeup लगाएं उससे हमारी skin को कोई लॉस ना हो, तो इसलिए मैं प्राइमर का यूज़ करती हूँ। उसके बाद आता फेस क्रीम के लिए मैंने लिया है लैक्मे की है cream, perfect radiance brightening day care with sunscreens. आजकल जो प्रोडक्ट आते हैं फेस के लिए उनमें ऑलरेडी एसपीएफ मतलब सनस्क्रीन होता है, लेकिन फिर भी एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए मैं सनस्क्रीन को अलग से यूज़ करती हूँ। आप चाहो तो उसको स्किप कर सकते हो। ये अगर मैं इसकी प्राइस की बात करूँ तो थ्री हंड्रेड समथिंग इसका प्राइस है। उसके बाद हमारा फेस पाउडर आता है। फेस पाउडर के लिए मैं यूज़ करती हूँ मेबलिन फिटमी का ये फेस पाउडर है। फेस पाउडर हमारे makeup को सेट करने में बहुत हेल्पफुल होता है। अगर हम makeup के बाद फेस पाउडर नहीं लगाते तो हमारा makeup पैची सा लगता है बिल्कुल। तो क्रीम अप्लाई करने के बाद फेस पाउडर ज़रूर अप्लाई कीजिए। उसके बाद अगर आप चाहें तो आई शेडो daily में स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन हल्का लाइट ब्राउन कलर आप फिंगर की हेल्प से बिल्कुल हल्का हल्का अपने आइज़ के ऊपर लगा भी सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा आईलाइनर, जिसको मैं कभी स्किप नहीं करती, daily में ज़रूर इसको वेयर करती हूँ। उसके लिए मैंने अलग से रखा है मेबलिन का। मेबलिन के प्रोडक्ट थोड़े कॉस्टली होते हैं, ये देखने में छोटा है बट इसका प्राइस थ्री हंड्रेड के करीब है। इसकी सबसे अच्छी बात मेरे को ये लगती है कि इसकी जो ब्रश की लाइन है वो बहुत पतली है और इससे बिल्कुल बारीक लाइन वाला लाइनर लगता है, जो डेली वेयर makeup के लिए एक अच्छा ऑप्शन है। तो उसके बाद आती है हमारी काजल पेंसिल। काजल के लिए मैं रखती हूँ अगेन मेबलिन की Maybelline New York super black kajal. ये अगर आप लोग सोच रहे होंगे कि daily में हमें इतना सब कुछ करना पड़ता है तो जी हाँ, अपनी skin के साथ हमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है। उसके बाद ये एक बहुत अच्छा टूल है आईलैश कर्लर। इससे हमारे आईलैश बिल्कुल ऐसे लगते हैं जैसे फेक आई लैशेस हों। इसको हमने आई लैशेज़ में लगा के ऐसे प्रेस करना है तो हमारे आई लैशेज़ ऊपर की तरफ बहुत अच्छे से कर्ल हो जाते हैं। उसके बाद हमें लगाना होता है मस्कारा। मस्कारे के लिए मैंने रखा है ये स्विस ब्यूटी का मस्कारा। प्रॉपर बिल्कुल ब्लैक नहीं है बट ठीक है। उसके बाद लिपस्टिक, लिपस्टिक के लिए मैं रखती हूँ अगेन मेबलिन की। इसकी अगर मैं आपको शेड बताऊँ तो शेड नंबर फोर्टीन, और अगर इसकी मैं प्राइस की बात करूँ तो प्राइस इसका थ्री हंड्रेड समथिंग है। बहुत ही अच्छा कलर है इसका और बहुत अच्छी लिपस्टिक होती है मेबलिन की। सेकंड मेरे पास ऑप्शन है मियोन की एक पिंक शेड की लिपस्टिक, वो भी लिक्विड लिपस्टिक ही है। उसके बाद ये लिक्विड सिंदूर है फेसेस कनाडा का। इसके प्राइस की बात करूँ तो वन फिफ्टी इसका प्राइस है। और इसकी एक बहुत अच्छी बात यह है कि लगाने के तुरंत बाद ही बिल्कुल ड्राई हो जाता है। उसके बाद मेरी फेवरेट मल्टी शेड वाली बिंदी। उसके बाद मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट कि हमने makeup कर लिया है लेकिन उसको रिमूव करना भी बहुत ज़रूरी होता है। उसके लिए हम रखते हैं गार्नियर मिसेलर का।
उसके लिए मैं रखती हूँ गार्नियर मिसेलर क्लिनजिंग वाटर। उसको एक वाइप पे मैंने ऐसे लिया है और अपने makeup को रिमूव कर लिया है। इसकी अच्छी बात यह है कि बिल्कुल एक दो वाइप में ही बिल्कुल सारे makeup को आपके रिमूव कर देता है। आप देख ही रहे हैं मेरा कितना ये ख़त्म हो चुका है, तो इसका मतलब ये है कि मैं इसको यूज़ करती हूँ। Makeup रिमूव करने के बाद सिंपली आपको फेस वॉश करना है और अगर आप चाहते हैं तो फेस वॉश करने के बाद ये सीरम अप्लाई कर सकते हैं। ये गुड वाइब्स का फेशियल सीरम है। इसकी एक दो ड्रॉप आपको लेनी है और अच्छे से इसको अप्लाई करना है और अप्लाई करने के बाद आप देखेंगे कि कितनी शाइन आ गई है। आप मेरे हैंड्स पर भी डिफरेंस देख सकते हो और आपके फेस पर तो बहुत अच्छी शाइन इससे आ जाती है। दिन में आप अप्लाई करना चाहें तो अच्छी बात है, रात को अप्लाई करके अगर आप सोएंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। सो दैट्स इट गाइज, यही था मेरा daily makeup routine and skin care routine. अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe my channel. Thank you so much.